गोविंद जी ने मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछा था कि सर हम कैश में कितने तक के इनवॉइस काट सकते हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट था। आज की वीडियो उसी टॉपिक पर है और स्पेशल फरमाइश गोविंद जी की। हम लोग दोस्तों इंडिया के अंदर 90 परसेंट लोग कैश में बिजनेस करते हैं। हमें ये नहीं पता कि हमें इनवॉइस कैसे काटना है, कितना कैश सेविंग में जमा कर सकते हैं और क्या क्या रिकॉर्ड मेंटेन करने हैं ताकि आगे दिक्कत ना आए, और इनवॉइसिंग की लिमिट क्या है GST में भी और इनकम टैक्स में भी कैश, क्योंकि इनकम टैक्स वाले और GST वाले कैश के पीछे पड़े हुए हैं। और मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है कैश को लेके, तो जरूर देख लीजिएगा कि कितना जमा कर सकते हैं, कितना निकाल सकते हैं। अब इनकम टैक्स में GST में लिमिट क्या है, क्या कहता है रूल और एक्ट? कोई रूल नहीं है कैश रिसिप्ट का और इनवॉइस का GST में, यानी कि GST वाले को मतलब नहीं है। GST वाले कहता है जितना मर्जी आप कैश में इनवॉइस काटिए, हमें कोई मतलब नहीं है, आप हमें अट्ठारह परसेंट बारह परसेंट जो भी लगता है GST जमा कर दीजिए, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप कैश में ले रहे हैं, चेक से ले रहे हैं, यूपीआई ले रहे हैं, भाड़ में जाओ, हमें अट्ठारह परसेंट हमारा GST पे कर दो जी बस। लेकिन इनकम टैक्स में एक रिस्ट्रिक्शन है, और मैं बता दूं बहुत लोग गलती करते हैं, मैं इतने ऑडिट करता हूँ किसी भी को भी नहीं पता, भूल जाते हैं, पता क्या भूल जाते हैं, किसको याद है। <coughs> मेरी वीडियो को शेयर करना ताकि लोगों को पता चल जाए। इनकम टैक्स कहता है दो लाख और उससे ज़्यादा कैश में अलाउ नहीं है किसी से भी रिसिप्ट करना, यानी कोई भी व्यक्ति दो लाख या उससे ज़्यादा एक साल में किसी से रिसीव नहीं कर सकता। कुछ कंडीशंस है, बताऊंगा क्या। अब दोस्तों कुछ एग्जाम्पल मैंने बनाया है जो GST में कैश इनवॉइस की बात करते हैं ना, उनको किसी का ध्यान रखना। एग्जाम्पल के लिए पहले मैंने एग्जाम्पल लिया है, हमने मिस्टर अदा से, ये अदा नी नहीं है सोचो कभी, दो लाख दस हज़ार रुपये की बिलिंग करी किसको, मिस्टर अम्बा को, ये अंबानी नहीं है सोचो कभी, और पांच इंस्टॉलमेंट रिसीव कर ली बयालीस हज़ार रुपये की सिंगल डे में, यानी कि उन्होंने सेल करी दो लाख दस हज़ार रुपये की, और ये गए अम्बा जी, उसने बयालीस हज़ार रुपये दिए सुबह, फिर बयालीस हज़ार रुपये दिए, चाय पीने को मिलती होगी, पाँच बार चले गए, तो ये अलाउ नहीं है। दो लाख से ऊपर हो गई तो यहाँ पे GST में तो इनवाइस की कोई लिमिट थी नहीं, आपने तो इनवाइस काट दिया दो लाख दस का प्लस GST लगाया होगा, लेकिन आप रिसीव नहीं कर सकते थे, कल को आप पकड़े जाओगे उस इनवाइस के बेस पे। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर अम्बा जी पूरे दो लाख दस हज़ार रुपये जो हैं वो देते तो मारे जाते, लेकिन अगर वो इंस्टॉलमेंट में दी तो भी मारे गए। लेकिन अगर सेम डे ना दे के वो एक दिन आके देते बयालीस, फिर अगले दिन देते, फिर पाँच दिन बाद देते या दस दिन बाद देते, यानी कि पाँच दिन में देते या पंद्रह दिन में देते या पचास दिन में देते, कोई फर्क नहीं पड़ता, एक बिल के अगेंस्ट दो लाख या उससे ऊपर का ज़्यादा रिसीव नहीं कर सकते आप, क्योंकि जब मैं इनवाइस काटूंगा तो रिसीव तो मैं करूँगा ना, तो ये पेनल्टी पे करनी पड़ेगी। अच्छा हाँ, मैं क्यों क्या रिसीव करते हैं, हंड्रेड परसेंट पेनल्टी है इसकी, ये पॉइंट तो मैं भूल गया था। दो लाख या उससे ऊपर का ज़्यादा कैश अगर रिसीव करोगे आप तो आप पे हंड्रेड परसेंट की पेनल्टी है, तो GST में तो बच जाओगे आप। इनकम टैक्स वाला बोलेगा अच्छा दो लाख दस का इनवाइस करा है, अदाने शेयर मार्केट को बेकार करके पेनल्टी करता है, हंड्रेड परसेंट पेनल्टी पे करेगा दो लाख दस हज़ार रुपये के ऊपर। यहाँ पे पाँच दिन में तो भी। अच्छा एक चीज़ और, मान लीजिए इवेंट और ओकेशन हो रहा है, कोई बिल्डर है या कोई कैटरर है, उसने क्या करा, एक सगाई करी, सगाई में पहले दो लाख रुपए का था शगन, सगाई हुई दो लाख रुपए का, फिर मैरिज भी हुई, यानी कि एक ही आदमी से इवेंट दो बार हुआ, मैंने बिल दो बार दिया है लेकिन मैंने उससे दो लाख से ऊपर ले लिया तो भी अलाउ नहीं। जैसे कंस्ट्रक्शन काम कर रहे हैं, मैंने एक फ्लैट बुक करा एक लाख रुपए का, दूसरा फ्लैट बुक करा एक लाख रुपए का, तीसरा फ्लैट बुक करा एक लाख रुपए का, तीन फ्लैट बुक कर दिए, वो भी कैश में, मैं भी एक वो भी एक, वो भी अलाउ नहीं है, ध्यान रखिएगा। रेंट वाला केस एग्जांपल और देता हूँ आपको मैं, बीस हज़ार रुपये किसी का रेंट है और आप कैश में ले रहे हो उससे, तो साल का बैठता है दो लाख चालीस हज़ार रुपये, ये भी अलाउ नहीं है, दो लाख से ऊपर हो गया। GST के अलावा साथ साथ मैं आपको ये भी बता रहा हूँ कि आप जब बिजनेस करते हैं तो कितना कैश रिसीव करते थे। किसी भी बिजनेस के अंदर दो लाख से ऊपर, दो लाख या दो लाख से ऊपर कैश रिसीव करना वन परसेंट से या इवेंट में अलाउ नहीं है। अब दोस्तों आखिरी में बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं कहता हूँ, मेरी वीडियो आखिरी जो देखिएगा ताकि मैं इसमें एडवाइस जो देता हूँ ना वो बड़ी काम की होती है। जो मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है मैं सारा इस चैनल पे डाल देता हूँ। सबसे पहले मेरी एडवाइस है, कैश इनवॉइस की GST के अंदर अलाउड है subject to income tax limits. GST वाला कहता है आप एक करोड़ का कैश इनवॉइस कर दो, एक आदमी को हमें करना अठारह परसेंट दे दो, बात खत्म, income tax वाला पकड़ लेगा आपको। और GST वाला भी income tax वाले को इन्फॉर्मेशन भेज देगा, दोनों लिंक है आपस में, अब लिंक हो चुके हैं। जो लगेगा सस्पिशियस GST वाला income tax वाले को भेजेगा, income tax वाला GST वाले को, दोनों जगह बल्ले बल्ले होगी। सेकंड पॉइंट जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, हम लोग अपने बैंक अकाउंट में कैश तो डिपॉजिट करते हैं, हम कहते हैं हमने सेल का इनवॉइस काट दिया, गोविंद जी हम कहते हैं ना सेल का इनवॉइस तो कट गया है, लेकिन हम क्या करते हैं परचेज भी कैश में कर लेते हैं। वहाँ पे हम बता नहीं पाते कि भैया मैंने परचेज जो है वो कैश में करी है और सेल भी कैश में, वहाँ पे फंस जाता हूँ। क्यों? कैश में अलाउ नहीं है। परचेज को हमेशा बैंकिंग के थ्रू करें, आरटीजीएस कर दें, आईएमपीएस कर दें, चेक से, यूपीआई से। दिक्कत आती है जब मैं कहता हूँ मैंने सेल भी कैश में करी है और परचेज भी कैश में करी है। कैश में दस हज़ार से ऊपर का अमाउंट अलाउ नहीं है परचेज में, तो वो डिसअलाउ हो जाती है income tax में और वेरीफाई भी नहीं हो पाते। क्या है, मेरी सेल तो वेरीफाई नहीं हो पाती कैश की वजह से, लेकिन अगर मेरी परचेज जेन्युइन है तो मेरी सेल भी हमेशा जेन्युइन मानी जाती है और वो कैश आपको अलाउ करता है, चाहे आप उसे सेविंग अकाउंट में जमा करा रहे हो। तो अगर आप कैश में बिजनेस करते हो और सेविंग में जमा करते हो तो परचेज का पक्का बिल जरूर रख लेना, चाहे उसकी समरी रख लो, और इन माध्यम से ही पे करें चेक को। आईटीआर जरूर भरें और उसके अंदर सेल परचेज जरूर दिखाएं और कैश कॉलम में दिखाएं। मैंने वीडियो बनाई थी फोर्टी फोर एडी की, जिसके अंदर कैश की सेल और चेक की सेल कितनी कितनी होनी चाहिए वो दिखाया है। अब उससे होता क्या है, जब आप अपनी परचेज को जेन्युइन दिखा देते हो और आइटम में डिस्क्लोज कर देते हो, तो जो आपने कैश लिया ना, इनवॉइस काटे हैं, वो सब वैलिड हो जाते हैं।
वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आप चाहते हैं किसी टॉपिक पर वीडियो बनाऊं, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं उस पर कोशिश करूंगा वीडियो जरूर बनाऊं। और फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि प्रैक्टिकल इन्फॉर्मेशन सिर्फ आपको यहीं मिलेगी। और जितना हो सके दोस्तों इसको शेयर कीजिएगा। इंडिया में 90% लोग कैश का बिजनेस करते हैं, लेकिन इन बातों का ध्यान नहीं रखते और इनकम टैक्स के लफड़े में फंस जाते हैं। इनकम टैक्स के साथ साथ GST में भी नोटिस आ जाता है कि भैया आपने इन इन बातों का ध्यान नहीं रखा हुआ है, आपकी परचेज जेन्युइन नहीं है, आपने कैश जमा करा दिया, आपने इतने का बिल काट दिया, फलान इनका बहुत सारी बातें होती हैं। इस वीडियो से उसको नॉलेज मिलेगी और उसमें लड़ने की ताकत भी आएगी। जल्द मिलूंगा एक और वीडियो के साथ, तब तक नमस्कार।